श्री गनेशा या नमाहा नमशकार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा का हमारी दैनिक जीवन में विशेश महत्व होता है क्यूंकि चंद्रमा सबसे गतिमान ग्रह है और हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं जैसे चंद्रमा एक जैसा नहीं होता हमारा दिन भी एक जैसा नहीं होता तो आईए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहे हैं दोस्तों इस दिन चंद्रमा आपको बहुत ही शुबफल देने वाले हैं जी हां इस दिन चंद्रम आपकी कुण्डली में सब्तम भाव में रहेंगे सब्तम भाव में चंद्रमा के होने से आपका मन शांत रहेगा प्रसन रहेगा आप टेंशन फ्री रहोगे जोश और उत्साह सुबे से ही आपके अंदर देखने वाला होगा इस देन खास करके स्त्री और आपके ससुरालपक्ष से लाब होने की आपको बहुत ज्यादा संभावना रहेगी इस समय में आप कई मामलों में सफलता हासिल करोगे आपका लाइप पार्टनर आपको पूरी तरह से सहयोग करेगा इस समय में आप अपनी जन्मभूमी से और विदेश से दोनों और से धन कमा सकते हो इस समय में आपकी आर्थिक सिदी काफी मजबूत रहेगी इस समय में आपको धन कमाने के नए नए जरिये भी मिल सकते है अगर आप बिजनेस करते हैं और वो बिजनेस पार्टनर्शीप में है तो वहाँ भी आपको अच्छा लाब मिल सकता है इस समय में आप कलाकिक छेत्र में अच्छा प्रदर्शन करोगे जोतिस विद्या अध्धात्म जैसी चीजों में आपकी रुची ज्यादा होगी इस समय में आपकी बोली में मिठास नजर आएगी और आपकी बुद्धी तीवरगती से काम करेगी आप इस दिन कुछ नया सोचोगे अपने काम को आगे बढ़ाओगे और इस वज़े से आपकी डेली की इंकम भी बढ़ेगी अगर परसनल लाइप के बात करते हैं लव लाइप के बात करते हैं तो इस समय में लव लाइप और बहतर बनने वाली है अपने पार्टर के साथ समय बिताना आपके लिए काफी अच्छा रहेगा मोज मस्ती भरा प्रसन नताव आनन से भरा दिन रहेगा ग्रानक्षत्र आपको आज पूरा सहयोग करेंगे तो आपके प्रेम जीवन में आगे बढ़ने के लिए नए कदम आगे बढ़ाने के लिए पूरानी तकरार मिटाने के लिए और नए रिष्टे बनाने के लिए हर तरह से ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा बात करें तो students इस समय में बहुत अच्छा perform करेंगे आप के लिए समय बहतरीन रहेगा concentration अच्छी रहेगी यह समय जम कर पढ़ाई करने का है अच्छे समय का पूरा लाब जरूर उठाए अपने target सेट करें और उस और पूरी लगन से बढ़े काम्याबी मिलकर ही रहेगी अग अपने स्वास्ति के अनुसार अच्छा diet plan बनाए और उसे अच्छे से निभाए योगा करे प्रानयाम करे सुबह टहलने जरूर जाए बीमारी आपसे दूर ही रहेगी इस दिन आपके लिए सफेद रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और छे अंक इस दिन आपके और पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफ प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रह है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीव सा घेरा बना कर रखती परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं हम सोचते हैं हमारे जीवन में हमारी ग्रोथ नहीं हो रही है लेकिन हम इन चीजों पर ध्यान नहीं देते तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान देना जरूरी है और वो चीजे अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते है तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप उनकी जगे पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार द साथ ही कुछ लोग जूते चप्पल उल्टे रख देते हैं, उस पर ध्यान नहीं देते, लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, और जूते चप्पल हमारे जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं. दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चपल जरूर रखे साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा जीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखें जी हां साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पा सकते हैं उतना नहीं पा सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेंगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरह से साप सुतरा रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जान कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम ह हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशां साब सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिर्षेडा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल श इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साप सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साप सपाई जरूर करे जी हाँ वैसे तो एक हपते म महिने में तो आपको घर पूरी तरे से साफ करना चाहिए और मकडी के जालों को खास करके अपने घर में बिलकुल भी पना ना दे दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साफ सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्त्रोथ भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखेते हैं उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिस चीजों को हम मेंटें नहीं कर पातें साफ नहीं रख पातें उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना एं घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्की ला सकते है धन ला सकते है मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करे धन्यवाद